Please subscribe the channel and press the bell icon for more video updates. Today is 28 June of 2020 and it's a Sunday today. So let's start the analysis. जैसे आप सभी जानते हैं, आज एडिटोरियल नहीं आता है, आज पूरा ही पेपर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए हम लोग सिर्फ पढ़ते हैं। तो चलिए आज देख लेते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी में क्या आया है। आज की पहली न्यूज़ जो हम देखेंगे वो है 8 states account for over 85% active COVID-19 cases in India. जो टोटल नंबर ऑफ केसेज है इंडिया में वो लगभग 8, उसका 85%, 85% 8 स्टेटों से आ रहा है, ऐसा इसमें रिपोर्ट में माना गया है। देखते हैं अगली news. Free mask plan to initially cover urban areas. क्या कहते हैं, चेन्नई में चेन्नई गवर्नमेंट ने, क्या कहते हैं, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने क्या कहते हैं प्लान बनाया है कि वो क्या कहते हैं मास्क बांटेगा अर्बन एरिया में, क्या कहते हैं सिटीज़ में, जिससे हर किसी के पास मास्क पहुंच सके, गरीब लोग भी क्या कहते हैं मास्क ले पाएँ, फ्री में मास्क बटेगा। तो हर कोई कोविड-19 से बचने के लिए मास्क पहनेगा ही तो वो उसका स्प्रेड रोका जा पाएगा, ऐसा किया जा रहा है, ऐसा उनका प्लान है। ऐसा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के द्वारा इसे डिस्ट्रीब्यूट करने की बात की गई है चेन्नई में। पहले चेन्नई में होगा, फिर पूरे स्टेट में किया जाएगा, ऐसा इनका प्लान बनाया गया है। चलिए आगे की न्यूज़ देखते हैं। Many startups have come forward in space sector but no big corporates yet. ऐसा माना गया है कि कई स्टार्टअप आए हैं स्पेस सेक्टर के लिए। स्पेस सेक्टर में कई नए स्टार्टअप, नए नए लोग आए हैं, क्या कहते हैं स्टार्टअप वाले, क्या कहते हैं स्पेस सेक्टर में, लेकिन कोई बड़ा कंपनी वाला अभी कोई बिग कॉरपोरेट्स नहीं आया है स्पेस सेक्टर से जुड़ने के लिए। जैसे हमने नया चालू किया है स्पेस एक्स, तो वैसा कोई जुड़ा नहीं है स्पेस, उसमें कोई जुड़ा नहीं अभी जो अभी काम कर सकते हैं प्राइवेट सेक्टर में, ऐसा इसमें कहा गया है। इसमें यह भी कहा है इसरो चीफ ने, के सिवन ने, कि privatisation will increase India share in global market. कि जैसे ही जितना प्राइवेट होगा इसरो, क्या कहते हैं स्पेस सेक्टर इंडिया का प्राइवेट होगा, उतना ही इंडिया का शेयर भी ग्लोबल मार्केट में बढ़ेगा, ऐसा इसमें कहा गया है। अगली न्यूज़ आती है, India snubs Pak offer to reopen Kartarpur. India on Saturday said Pakistan proposal for reopening the Kartarpur corridor to mark the death anniversary of Ranjit Singh was a mirage of goodwill. कि जैसे ही आप सभी जानते हैं कि सारे भी इंटरनेशनल बॉर्डर बंद हो गए हैं, कहते हैं कोविड-19 के स्प्रेड को रोकने के लिए, तो वैसे ही पाकिस्तान का वाला बॉर्डर भी बंद है। तो पाकिस्तान ने कहा कि करतारपुर जो कॉरिडोर है उसको खोल दिया जाए रंजीत सिंह की एनिवर्सरी पर। आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि रंजीत सिंह कौन है, कौन है रंजीत सिंह, उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करें।
तो कहते हैं इंडिया का मानना है ये क्या कहते हैं रंजीत सिंह की एनिवर्सरी के बहाने उनका कोई और तरीका भी और कोई भी हो सकता है प्लान, तो इसलिए ये एक तो मृत तृष्णा लग रहा है, अच्छे दिनों का एक मृत तृष्णा लग रही है, जैसे अच्छे दिन आने वाले हैं तो इसकी मृत तृष्णा लग रही है, ऐसा पाकिस्तान की तरफ से ऐसा है जब ऐसा ऑफर आया तो। अगली न्यूज़ देखते हैं, locust storm parts of capital, कि जो लोकस्ट अटैक है वो कहते हैं दिल्ली में फैला है, दिल्ली में पहुंच चुका है और दिल्ली में भी बहुत इफेक्ट कर रहा है और बहुत डैमेज कर रहा है। चलिए आज फिर हम देख लेते हैं लोकस्ट के बारे में। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्वेश्चन आर 247, या आप हमारे डिस्क्रिप्शन में पड़ी लिंक से भी ज्वाइन कर सकते हैं। लोकस्ट ये क्या कहते हैं शॉर्ट हॉर्न ग्रासहोपर्स होते हैं जो क्या कहते हैं दिन पर दिन बढ़ते ही जाते हैं नंबर में, और क्या कहते हैं ये एक दिन में लगभग 150 किलोमीटर एक दिन में क्या कहते हैं ट्रैवल कर सकते हैं। और ये कहते हैं दूर दूरी कई दूरी काफ़ी दूर दूर तक ट्रैवल करते हैं ये लोग, country to country, continent to continent ये लोग ट्रैवल कर लेते हैं। इनकी 4 स्पीशीज़ इंडिया में पाई जाती है, desert locust, migratory locust, Bombay locust, tree locust. ये 4 डिसीज़ होती है। ये कैसे डैमेज करते हैं? ये लीव्स डैमेज कर देते हैं प्लांट की, flowers, fruits, seeds, bark and growing points, and also destroy plant by their sheer weight. इनका जो वेट होता है वो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मैसिव नंबर में होते हैं, काफ़ी ज़्यादा नंबर में होते हैं, तो किसी भी पौधे में बैठे या पेड़ में बैठे तो उसे ख़त्म ही कर देंगे समझो, क्योंकि इतने ज़्यादा ही होते हैं। तो इस वही बात की गई है, इस तरह भी ये लोग डैमेज करते हैं। The Food and Agriculture Organization of the United Nation has currently identified 3 hotspot of threatening locust activity. कि जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन का, उसने कहा है कि इनके अटैक के 3 मेन हॉटस्पॉट्स हैं, जो है Horn of Africa, the Red Sea area और साउथ वेस्ट एशिया। ये तीन जगह इसके मेन एरिया है, मेन हॉटस्पॉट है जहाँ पे ये अटैक करते हैं ज़्यादा। The horn of Africa को तो वर्स्ट अफेक्टेड एरिया कहा जाता है लोकस्ट के द्वारा, यहाँ पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट करते हैं ये लोकस्ट, ऐसा कहा जाता है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का ये भी कहना है unprecedented threat to food security and livelihood. ये कहते हैं फूड सिक्योरिटी को भी डैमेज करते हैं, ऐसा इसका मानना है, और लोगों के रहन सहन को, क्योंकि डैमेज करते हैं तो लोगों के खाने की दिक्कत हो जाती है, और क्या कहते हैं लोग रह नहीं पाते क्योंकि बाहर ही टहलते तो डर रहता है कि ये हम पे ना अटैक करते, तो इसलिए ऐसा कई अटैक काफ़ी डर रहता है। Locust swarm from Ethiopia and Somalia have travelled south to Kenya and 14 in the continent. ये बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं। ये रेड सी एरिया में सऊदी अरेबिया भी जाते हैं, ओमान, यमन, फिर ईरान, इंडिया, पाकिस्तान, पूरा बहुत ज़्यादा ये लोग ट्रैवल करके इधर उधर कंट्रियों में जाते हैं और डैमेज करते हैं। पाकिस्तान और सोमालिया में तो अभी पिछले महीने यहाँ पे इमरजेंसी लागू हो गई थी लोकस्ट अटैक के कारण। चलिए आगे की न्यूज़ देखते हैं।
Government approve use of dexamethasone. Government ने डेक्सामेथासोन को अप्रूव कर दिया है यूज़ करने के लिए। पहले महाराष्ट्र ने किया था, जैसे आपने देखा होगा ये बस में बताया गया इस न्यूज़ में कि dexamethasone is a corticosteroid drug used in a wide range of condition for its anti-inflammatory and immunosuppressive effect. The drug was tested in hospitalized patients with COVID-19 in the recovery clinical trial in the UK and was found to have benefits for critically ill patients and reduce mortality. ऐसा इसमें बताया गया कि डेक्सामेथासोन के यूज़ से जो क्रिटिकली इल पेशेंट होते हैं कोविड-19 से, उनको काफ़ी इफेक्ट होता है और काफ़ी जल्दी उनके ठीक होने की ऐसे संभावनाएं हैं, और ऐसा हुआ भी है यूके में, ऐसा माना गया है। तो क्या कहते हैं, जैसे यूके में वहाँ पे जोड़ लिया गया उसे national list of essential medicine में, वैसे यहाँ भी कहा जा रहा है कि इसको भी यहाँ भी जोड़ देना चाहिए, जिससे क्या कहते हैं जो लोग मर रहे हैं इतना ज़्यादा, जिससे मोर्टेलिटी रेट बढ़े। तो ऐसा इसमें कहा गया है। चलिए आप डेक्सामेथासोन की क्या कहते हैं केमिकल फार्मूला कमेंट सेक्शन में बताएं, डेक्सामेथासोन का केमिकल फार्मूला क्या होता है। आगे की न्यूज़ देखते हैं। Novel coronavirus infection might trigger type 1 diabetes. In type 1 diabetes, the body's immune system destroys the beta cells that produce insulin. इसमें बताया गया है कि कोरोना वायरस के कारण लोगों के अंदर टाइप 1 डायबिटीज़ आ रही है, जिससे लोगों को इफेक्ट हो रहा है, क्योंकि ये जो कोविड-19 है ये इम्यून सिस्टम को डिस्ट्रॉय करता है, जो बीटा सेल्स को डिस्ट्रॉय करते हैं, जो इंसुलिन प्रोड्यूस करते हैं, बीटा सेल ही इंसुलिन प्रोड्यूस करते हैं। ये कोविड-19 उन्हीं को डैमेज कर देता है इम्यून सिस्टम को डिस्ट्रॉय करके। इस पर यही बताया गया है। This patient typically develop type 1 diabetes, which is caused when the body's immune system plays rogue and begins to attack and destroy the beta cells. कि जब इम्यून सिस्टम को कोविड-19 डैमेज करता है तो यही खुद ही अटैक करने लगते हैं और डिस्ट्रॉय करने लगते हैं बीटा सेल्स को, जो क्या कहते हैं इंसुलिन जो प्रोड्यूस करता है पैंक्रियास में, जिसके कारण ये रुक जाता है। With the destruction of beta cells, the amount of insulin produced is reduced and hence the ability of the body to control blood sugar is compromised, leading to type 1 diabetes. जिसके कारण इंसुलिन बनना कम हो जाता है, तो क्या कहते हैं ये टाइप 1 डायबिटीज़ इमर्ज होती है। और क्या कहते हैं इसमें ये भी बताया गया है, इसमें कोई प्रूफ नहीं है कि ये परमानेंट है कि ये कुछ दिन के लिए आपको होगी डायबिटीज़, ऐसा कोई प्रूफ नहीं है। जिसके हुआ है अभी तो उसके हो ही गया है, अभी कोई उसका क्योर नहीं आया कि उसके ख़त्म हो जाए। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। Warm beginning. ऐसा कहा गया है कि ड्वार्फ प्लैनेट प्लूटो और उसके जो आसपास के लार्ज ऑब्जेक्ट्स हैं उसमें एक फ्रीज, एक आइस टाइप के आइस, एक लेक टाइप का लग रहा है, पानी कुछ आया है आइस टाइप, तो क्या कहते हैं ऐसा उसमें माना गया कि वहाँ पे लिविंग हो सकती है। तो ऐसा इस न्यूज़ में बताया गया, warm beginning.
Black hole emerges with unusual compact objects. कि ऐसा इस न्यूज़ में बताया गया कि जो ब्लैक होल है वो किसी भी अनयूजुअल टाइप के कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट के साथ मर्ज कर गया है, जो काफ़ी कुछ भी हो सकता है उसके कारण, तो ऐसा बताया गया इसमें। लाइटेस्ट ब्लैक होल और हैवीएस्ट न्यूट्रॉन स्टार, वो कुछ भी हो सकता है, लाइटेस्ट ब्लैक होल और हैवीएस्ट न्यूट्रॉन स्टार भी हो सकता है। ये स्टडी किसने दी है? The LIGO Scientific and Virgo collaboration ने डिटेक्ट किया है कि एक अनयूजुअल ऑब्जेक्ट जिसका मास से भी mass whose mass falls in between that of a typical black hole and neutron star. एक अनयूजुअल ऑब्जेक्ट जो है जिसका मास लगभग एक जो टिपिकल ब्लैक होल होता है और न्यूट्रॉन स्टार के बीच के मास के बराबर है, तो उसके वो ब्लैक होल के साथ इमर्ज कर गया है, ऐसा बताया गया है। The first detection of gravitational wave signal emerging from the collision of binary black holes in 2015 and the LIGO, इसमें वही ब्लैक होल के बारे में बताया गया है पूरे न्यूज़ में। चलिए ब्लैक होल के बारे में देख लेते हैं और ग्रेविटेशनल वेव के बारे में देख लेते हैं। Black hole. Black hole is an object in space that is so dense and has such strong gravity that no matter or light can break its pull. कि कहते हैं इसकी ग्रेविटी इतनी ज़्यादा होती है कि कोई मैटर या लाइट इसको खींच नहीं सकता अपनी तरफ। Because no light can escape it is black and invisible. क्योंकि कोई लाइट इसे ख़त्म पार नहीं कर सकती क्योंकि एक ब्लैक है और इनविजिबल है। There is boundary at the edge of a black hole called the event horizon. Black hole के एक किनारे एक बाउंड्री है जिसे इवेंट होराइजन कहा जाता है, which is the point of no return. Any light or matter that crosses the boundary sucked into the black hole. कोई भी लाइट या ऑब्जेक्ट उस बाउंड्री को क्रॉस करता है तो ब्लैक होल के अंदर समा जाता है। It could need to travel faster than the speed of light to escape, which is impossible. तभी वो निकल सकता है ब्लैक होल से, अगर उसकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट से ज़्यादा हो जाए तभी वो ब्लैक होल से निकल पाता है, निकल सकता है, ऐसा लेकिन पॉसिबल नहीं है। If black holes are invisible how can we detect or photograph them? ये भी क्वेश्चन होता है कि अगर ब्लैक होल इनविजिबल है तो उनकी हम फोटोग्राफ कैसे ले लेते हैं। By looking for the effects of the extreme gravity which pull stars and gases towards them. हम इस तरह लेते हैं कि वो उसकी ग्रेविटी इतनी ज़्यादा है कि वो अपने तरफ स्टार और क्या कहते हैं गैसों को क्या कहते हैं खींचता है, जिसके कारण एक ऑब्जेक्ट टाइप का बनता है, तो उसके हिसाब से हम उसे उसकी फ़ोटो लेते हैं। Scientist have also detected the gravitational waves generated when two black holes collide. कि ग्रेविटेशनल वेव भी इमर्ज होती है जब दो ब्लैक होल कोलाइड करते हैं। Surrounding the black hole right to the edge of the event horizon, which is goal of the Event Horizon Telescope. क्या कहते हैं ये ब्लैक होल के राइट एज में होती है, इवेंट होराइजन के राइट एज में ये वेव जनरेट होती है, ग्रेविटेशनल वेव। ग्रेविटेशनल वेव क्या होती है? Waves are disturbance in the curvature of space time generated by accelerated masses that propagate as waves outward from their source at the speed of light.
ये कहते हैं प्रोपोगेट करती हैं, स्पीड ऑफ लाइट के हिसाब से चलती हैं, उतनी स्पीड से चलती हैं, ऐसा इसमें बताया गया है। The gravitational wave transport energy as gravitational radiation, a form of radiant energy similar to electromagnetic radiation. ये कहते हैं एनर्जी ट्रांसपोर्ट करती है ग्रेविटेशनल रेडिएशन के फॉर्म में, जो काफ़ी ज़्यादा है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। When the Indian Ocean's ancient climate patterns return, El Nino of the Pacific Ocean could emerge. इसमें बताया गया है कि पहले 19,000 या 21,000 साल पहले आइस शीट्स के द्वारा ये नॉर्थ अमेरिका और यूरेशिया कवर्ड था। यूरोप का जो कवर्ड एरिया है, जो यहाँ पे ठंडी पड़ती है, लेवल रहता है, तो वहाँ पे पूरा ये सी आइस शीट से कवर था, ऐसा माना जाता है। लेकिन ये धीरे धीरे पिघलता गया। The peak of ice condition को कहा जाता था the last glacial maximum, उसको the last glacial maximum कहा जाता था। लेकिन इन क्लाइमेट चेंजों के कारण ये पिघलता गया और क्या कहते हैं ऐसी कंडीशन हो गई है। ऐसा कहा जा रहा है कि अब ये एल नीनो पैसिफिक ओशन में आ सकता है, जिसके कारण फ्लड हो सकता है या सूखा पड़ सकता है, ऐसा कंडीशन बन सकती है। जो आसपास की कंट्री है उससे सराउंडेड जो पॉपुलेटेड कंट्री है, तो उनमें ऐसा कुछ हो सकता है, ऐसा माना जा रहा है। To wear or not to wear a mask, a public health message disaster. ऐसा माना जा रहा है कि ये कुछ लोगों ने यूएसए में कहा था फरवरी में कि कहते हैं मास्क पहनना ज़रूरी नहीं है कोरोना वायरस में, इसके कारण हम स्प्रेड नहीं रोक सकते, ऐसा कुछ कहा था। लेकिन ये गलत बात है। मास्क पहनेंगे तभी हम इसको रोक सकते हैं, क्योंकि तभी स्प्रेड नहीं होगा, नहीं तो spread day to day increase होगा और कम्युनिटी स्प्रेड और बढ़ेगा, ऐसा इसमें बताने की कोशिश की गई है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, thank you.